दोस्तों ये है हमारे पास poco F1 और मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ Wave OS का वर्जन 4.5। काफ़ी सही रोम लगी है मुझे। तो आज हम इस रोम के बारे में पूरा डिटेल में देखेंगे, इसकी बैटरी बैकअप, परफॉर्मेंस और इसके क्या-क्या फीचर्स हैं, सब कुछ डिटेल में देखेंगे और इंस्टॉलेशन प्रोसेस सबसे लास्ट में देखेंगे। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले अगर रोम की बात करें तो रोम काफ़ी ज़्यादा सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कुछ इश्यूज होंगी तो मैं वो चेक करवा दूंगा आगे। तो सबसे पहले सेटिंग्स में चलते हैं और अबाउट सेक्शन में चलते हैं। यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन देख सकते हो और यहाँ पे Android 11 पे रोम रन कर रहा है। लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है जून का, सिल्वर कोर कर्नल 9.3 है। उसके बाद बात करें एंतुतु बेंचमार्क स्कोर की, तो यहाँ पर जो है आपको two lakh seventy thousand four eighty one देखने को मिलता है। गीक बेंच 5 का स्कोर सिंगल कोर में 254 है, मल्टी कोर में 965 है। उसके बाद सीपीयू थ्रोटलिंग की बात करें तो यहाँ पे 81% ऑफ द मैक्स परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको दिखा रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पे फीचर्स वगैरह इसके पूरे टोटल चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पे चलते हैं डिस्प्ले में, तो यहाँ पर जो है आपको जो नाइट लाइट वगैरह परफेक्टली वर्क कर रहा है। यहाँ पर आपको कलर्स का देखने को मिल जाएगा, बूस्टेड नेचुरल वगैरह, डिस्प्ले कटआउट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, मुझे नॉर्मली पसंद है। तो जब ये कुछ सेट करोगे तो यहाँ पे थोड़ा अटक जाएगा, तो वेट करना है आपको, फिर वो काम करेगा। तो ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लॉक स्क्रीन की बात करें तो यहाँ पे lock screen charging information, voltage ampere देख सकते हो, always show time and information, wake screen for notification, ये सब एम्बिएंट में आता है। उसके बाद यहाँ पे एम्बिएंट डिस्प्ले का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि ठीक ठाक परफेक्टली वर्क कर रहा है। उसके बाद पॉकेट डिटेक्शन देखने को मिलेगा, डबल टैप टू वेक और double tap to sleep perfectly work कर रहा है। लॉक स्क्रीन पे भी आपका जो डबल टैप जो स्लीप होता है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें, डार्क थीम परफेक्टली वर्क कर रहा है। स्टेटस बार में चलते हैं तो यहाँ पे डबल टैप टू स्लीप मैंने जब भी दिखाया था, फोर जी आइकन वगैरह एनेबल कर सकते हो, बैटरी स्टाइल सेट कर सकते हो, बैटरी परसेंट दिखा सकते हो, नेटवर्क स्पीड वगैरह दिखा सकते हो, सभी चीज़ें ठीक हैं। ऑटो रोटेशन भी देख लेते हैं, तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो ऑटो रोटेशन जो है फुल 180 डिग्री का बिल्कुल परफेक्टली वर्क करा है बिना दिक्कत के। यहाँ पे फॉन्ट साइज सेट कर सकते हो, डिस्प्ले साइज सेट कर सकते हो। कस्टमाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे फॉन्ट्स देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद यहाँ पे आइकन्स वगैरह सेट कर पाओगे, कलर वगैरह उनका, तो ये सभी चीज़ें आप अपने हिसाब से सेट कर पाओगे। वॉलपेपर्स यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं बहुत सारी, स्टाइल्स भी यहाँ पे ग्रिड वगैरह देखने को मिल जाएंगे, क्लॉक स्टाइल्स वगैरह देखने को मिल जाएंगी बहुत सारे, जैसे मैंने इसको सेट किया है। उसके बाद यहाँ पे हम चले जाते हैं कस्टमाइजेशन में, तो हमने देख लिया। अभी साउंड्स की बात करें, मी साउंड इनहांसर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, साउंड क्वालिटी बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। Vibrate on connect, vibrate on disconnect, call से रिलेटेड ऑप्शन देखने को मिलेंगी। लॉन्चर जो है Wave OS लॉन्चर यहाँ पे यूज़ किया गया है। उसके बाद सिक्योरिटी की बात करें, face unlock, fingerprint, app locker सभी चीज़ें परफेक्टली वर्क कर रही है।
बैटरी की बात करें तो यहाँ पे बैटरी यूजेस देख सकते हो और बैटरी बैकअप भी बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। थर्मल्स का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, बहुत सारे थर्मल्स प्रोफाइल यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद बैटरी मैनेजर वगैरह देखने को मिलेगा और बैटरी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएंगी यहाँ पर। सिस्टम की बात करें, गेस्चर की बात करें तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट जो है three finger screenshot perfectly work कर रहा है बिना कोई दिक्कत के। उसके बाद यहाँ पे जो है क्विक ओपन कैमरा भी परफेक्टली वर्क कर रहा है। उसके बाद हम चले जाते हैं यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन में गेस्चर यूज़ कर सकते हो और फिर की भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात मुझे बहुत अच्छी लगी, वो मैं अभी दिखाता हूँ, जो नेविगेशन कीज़ है ना उसको इन्वर्ट कर सकते हो। तो ऐसे ऑप्शन देने चाहिए, बहुत ही सही रहता है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने नेविगेशन कीज़ ऑन की है और ये इनको इन्वर्ट कर सकते हो नेविगेशन कीज़ को, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है मेरे लिए भी। और यहाँ पे क्विक टॉर्च का ऑप्शन जो परफेक्टली वर्क कर रहा है, जैसे कि मैं चेक करवा देता हूँ, परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हम चले जाते हैं आ, कुछ एक्स्ट्रा एडिशनल फीचर्स के बारे में भी मैं बता देता हूँ, जैसे कि हाँ यहाँ पे बटन्स वगैरह दिए हैं, तो एडवांस रीस्टार्ट का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपको, जिससे आप बूट लोडर रिकवरी में वगैरह जा सकते हो। उसके बाद बात करें अगर कुछ और ऑप्शंस की एडिशनल, तो यहाँ पे जी कैम परफेक्टली वर्क कर रहा है। कैमरा ओपन होने में थोड़ा सा डिले हो रहा है, लेकिन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, वो कैमरा फर्स्ट टाइम ओपन हो रहा है तो इसलिए होता ही है वो। और यहाँ पे ए एन एक्स कैमरा भी परफेक्टली वर्क कर रहा है बिना कोई दिक्कत के, सभी मॉड्स बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहे हैं। सी लिनक्स चेक कर लेते हैं, सी लिनक्स इन्फोर्सिंग है तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद बात करें सेफ्टी नेट की, जो सेफ्टी नेट है वो डिफ़ॉल्ट पास है, रूट करने के बाद भी पास है, काफ़ी सही बात है ये तो। उसके बाद मैं यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो नोटिफिकेशन पैनल भी काफ़ी सही और अच्छा देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको कॉलिंग से रिलेटेड भी कोई इश्यूज देखने को नहीं मिलेगी, बिल्कुल ठीक ठाक वर्क करेगा। उसके बाद आपका यहाँ पर गूगल फीड वगैरह सब कुछ बढ़िया है, बिना कोई दिक्कत के बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है। यहाँ पर जो आपका ऐप ओपनिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और बहुत ज़्यादा सही है, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कोई दिक्कत नहीं है ऐप ओपनिंग में। लेकिन अब दिक्कत यहाँ है कि आपका जो ना स्लो यूआई लग रहा है थोड़ा, जैसे कि आप देख पा रहे हो इसको स्क्रॉल कर रहे हैं ना तो थोड़ा स्लो फील होता है, तो ये बात आपको ध्यान देनी है। तो यहाँ पे थोड़ा स्लो फील हो रहा है, नहीं तो बाकी रोम्स में अगर देखते हो तो काफ़ी फास्ट वर्क करता है ये। उसके बाद मैं यहाँ पर गूगल असिस्टेंट भी चेक करवा देता हूँ आपको। Hey Google, do you have boyfriend?
I guess you could say I'm still searching.
तो जैसे कि आपने देखा गूगल मैडम अपने लिए दूल्हा सर्च कर रही है। तो अब आ जाते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस पे। सबसे पहले अपने फ़ोन को कस्टम रिकवरी में बूट करना है, उसके बाद वाइप ऑप्शन पे क्लिक करना है, एडवांस वाइप पे क्लिक करना है, डालविक क्या सिस्टम वेंडर डेटा इन सबको सिलेक्ट करके स्वाइप कर देना है। जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा इंस्टॉल पे जाना है, रोम सेलेक्ट कर लेना है आपको और उसके बाद उसको स्वाइप कर देना है। तो ये इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लेगा, तो मैं वीडियो को थोड़ा फॉरवर्ड कर देता हूँ।
जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा डन करके लिखाना चाहिए। उसके बाद वाइप पे जाना है, फॉर्मेट डेटा पे जाना है, यहाँ पे लिखना है वाई एस। उसके बाद राइट बटन पे टिक करके रीबूट सिस्टम ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो आपका फ़ोन चालू हो जाएगा। मैं जो हूँ मेरे फ़ोन को डिक्रिप्टेड फॉर्म में यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे डी एफ ई को फ्लैश कर देता हूँ। अगर आप भी अपने फ़ोन को डिक्रिप्टेड फॉर्म में यूज़ कर रहे हो तो डी एफ ई को फ्लैश कर सकते हो, अदरवाइज ये जो स्टेप है इसको स्किप कर सकते हो। तो जैसे ही रीबूट सिस्टम का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है, थोड़ी देर में फ़ोन चालू हो जाएगा। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एक बार प्लेलिस्ट चेकआउट करो, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोस बना रखी है, आपको पसंद आएंगी।